नमस्कार, kakku ki kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं एक Mexican dish burrito bowl, जो कि अपने आप में ही कंप्लीट फूड है। इसमें हम 5 लेयर्स बनाएंगे। पहली लेयर होगी मैक्सिकन rice की, सेकंड लेयर refried beans की, third layer sour cream, fourth layer salsa और फिर हम इसे टॉप करेंगे बहुत सारी चिप्स के साथ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट लेयर Mexican rice के साथ। Mexican rice बनाने के लिए हम इसमें 1 टेबलस्पून तेल डालेंगे। ये गार्लिक लिया है मैंने, इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, तो ये आधा डालेंगे अभी। इसको करीब 30 सेकेंड ही सोते कर लेंगे हम। अब इसमें प्याज डाल देंगे। हल्का सा प्याज को भी फ्राई कर लेंगे, बहुत ज़्यादा हमें नहीं करना है। गैस को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। ये मैंने तीनों कलर की कैप्सिकम ली है, इसको भी थोड़ा फ्राई कर लेंगे। इसको ज़्यादा कुक नहीं करना है हमें। अब ये कॉर्न डाल देंगे। थोड़ी सी इसमें चिली फ्लेक्स डालेंगे। कॉर्न नहीं हो तो आप rajma भी काम में ले सकते हैं, पर Mexican डिश में कॉर्न और rajma बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो ले सकते हैं। अब इसमें rice डाल देंगे। ये rice मैंने बॉईल कर लिए थे।
ये टमाटो ketchup और चिली सॉस मैंने मिक्स कर लिया है। ये थोड़ा मॉइस्ट रहे इसलिए हम इसमें ये डाल देंगे। आधा चम्मच मैं इसमें नमक डाल रही हूँ, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। हमारी एक लेयर तैयार हो गई है। अब हम बनाएंगे दूसरी layer refried beans. Second layer refried beans बनाने के लिए 1 टेबल स्पून तेल डाला है। अब इसमें ये लहसुन डालेंगे, हल्का ही हमको इसको फ्राई करना है। फिर ये हरे प्याज मैंने बारीक काट लिए हैं, इनको थोड़ा फ्राई करना है हमें। अब इसमें ये टमाटर मैंने बिल्कुल बारीक बारीक टुकड़ों में पीसेस कर लिए हैं इसके। इन सबको बिल्कुल अच्छे से पकाना है हमें, ये मैश हो जाए बिल्कुल अच्छे से। इसको ऐसे बिल्कुल दबा दबा के हमें मैश कर देना है, एक तरह की ग्रेवी बन जाए इतना हमें इसे मैश करना है। ये rajma मैंने बॉईल कर लिए थे और इनको आधा क्रश कर लिया है इसे बिल्कुल।
आधा चम्मच नमक डालेंगे, थोड़े से चिली फ्लेक्स, एक चम्मच टमाटो ketchup. इसमें हल्की सी लाल मिर्च भी डालेंगे क्योंकि Mexican dish स्पाइसी होती है। आप चाहें तो अगर ये ऐसे बिल्कुल पानी इसका सूख जाए तो थोड़ा पानी भी इसमें ऐड कर सकते हैं, वैसे इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए आप, तैयार है हमारी सेकेंड लेयर refried beans. अब बनाएंगे हम third layer sour cream. Third layer sour cream बनाने के लिए मैंने दही लिया है। इसको मैंने 4-5 घंटे कॉटन कपड़े में बांध दिया था, जिससे इसका सारा पानी निकल गया। अब हम इसमें डालेंगे चौथाई चम्मच पिसी हुई काली मिर्च, चौथाई चम्मच नमक और ये आधा नींबू लिया है मैंने। अगर आपका दही ज़्यादा खट्टा है तो कम डालें नींबू, और अगर मीठा है तो थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ेगा। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये अगर आपको ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है दही तो इसमें हल्का सा पानी डाल सकते हैं। तैयार है हमारी थर्ड लेयर। अब हम बनाएंगे फोर्थ लेयर uncooked salsa. इसके लिए हमने एक प्याज लिया है, इसको बारीक बारीक काट लिया है। एक टमाटर, इसको भी बारीक बारीक काट लिया है।
और थोड़ा सा हरा धनिया पत्ती। अब इसमें हम थोड़ी सी, बिल्कुल थोड़ी काली मिर्च डालेंगे और चौथाई चम्मच नमक। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है, इनका पूरा जूस निकल जाए, ये एक हो जाए सब मिलके। अच्छे से ऐसे प्रेस करके मिक्स करना है। अब हमारी सारी लेयर्स तैयार हो गई है। तो सबसे पहले हम rice वाली डालेंगे, इसे अच्छे से प्रेस कर देंगे और इसकी एक लेयर बन जाएगी। एक लेयर हो गई है हमारी। अब refried beans की सेकंड लेयर लगाएंगे। जब भी आपके घर में कोई गेस्ट आने वाला हो तो आप पहले से ये लेयर तैयार कर लीजिए, पर जब वो आए असेंबल उसके बाद ही कीजिए। अब थर्ड लेयर sour cream लगाएंगे हम। सबसे ज़्यादा हमें rice वाली लेयर लगानी है, फिर बीन्स की, और ये sour cream थर्ड लेयर जो कि बहुत थोड़ी लगानी है। ऐसे हमारी ये तीन लेयर्स तैयार हो गई हैं। अब फोर्थ लेयर salsa की लगाएंगे। salsa के बाद हम इस पे धनिया पत्ती और हरा प्याज डालेंगे। अब इस पे चीज़ ग्रेट करेंगे।
अब हम इसको टॉप करेंगे खूब सारे क्रश नेचोस के साथ। तैयार है हमारी Mexican dish burrito bowl. और ये सिंगल सर्विंग डिश है, इसलिए आप जब भी सर्व करें तो अलग अलग बोल ही काम में लीजिए जिससे सर्व हो सके। और इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कैसी बनी है आपकी Mexican dish, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।